हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैं चैनल, मैं डॉक्टर इतुजन, मैं एक होमेपतिक कंसल्टेंट हूँ और मैं आज आज इस टॉपिक पर बात कर रही हूँ, वो है होमेपतिक मेडिसिन्स फॉर डिप्रेशन तो डिप्रेशन के लिए आज मैं बताऊंगी कि डिप्रेशन क्या होता है और उसके क्या कारण होते हैं और इसके टॉप फाइप मैडिसिन्स भी बताऊंगी जो की हुमेपतिक तो सबसे पहले मैं बात करूंगी depression होता क्या है आजकल जो है इतना ज़ादा depression हो गया है लोगों में कि especially कहाँ जाए तो 30 million Americans जो है anti-depression medicines लेते हैं तो ये जो इतना ज़ादा लोगों में हो गया है कि तुरंत उसको depression को दूर करने के लिए तुरंत medicines ले लेते हैं जिसके काफी सारे side effects होते हैं तो आज मैं बताऊंगे especially जो symptoms होते हैं वो क्या होते हैं depression के तो depression के जो symptoms है अगर आपने कभी डाइग्नोस नहीं किया है अपने वारे में नहीं सोचा और आप इस टेकर फील हो करते हैं आप भी तो आप समझेगे कि आपको depression स्टार्ट हो रहा है और अगर आप उसका सिर्फ होमेपती की treatment लेजे जो कि आपको बहुत अच्छा relax लगेगा इसको लेने से और कोई भी side effects नहीं होंगे तो सबसे पहले मैं बात करूंगे कि generally क्या feel करते है depression जिनलों को होता है तो सबसे ज़्यादा यह होता है कि बहुत low feel करते हैं बहुत ज़्यादा sadness feel करते हैं तो low feel करना, sad mood रहना हर वक्त, कुछ भी करने का काम करने का मन नहीं करना बहुत aversion करना, कोई भी work करने के लिए बहुत laziness लगना और फिर किसी भी काम में आपका interest ना आए भली आपको मालूम कि वो काम आपके लिए बहुत जरूरी है चाहे वो घर का काम हो, चाहे वो आपके office का काम हो, आपकी कोई work का काम हो तो भी लेकिन आपको कोई भी interest नहीं आता है काम करने में और आप hopelessness हो जाते हैं, किसी भी चीज के लिए hope आपकी खतम होने लग जाती कि नहीं कुछ नहीं होगा, मेरे साथ यह कुछ नहीं कर सकते हैं, इसमें कुछ नहीं होगा भली वो कितना अच्छा का हो, फिर भी आपकी hope खतम हो जाती है, उस काम को लेके साथी साथ आप बहुत guilt feel करते हैं, किसी भी चीज के लिए, आपको कुछ भी चीज आपके साथ ऐसा होगे आपके आपके किसी के लिए कुछ बोल दिया हो, और फिर आप उसके लिए guilt feel करने लग जाते हैं, जो कि नॉर्मल ही इतना नहीं हो ज़रूरी, वो guilt feel करने लाएक बात, लेकिन फिर भी आप बहुत guilt feel करते हैं, तो यह सारे चीजे डिप्रेशन में जेनरली लोगों को जाधा होती है, नॉर्मल परसन को भी सारी चीजे होती है, बट वो इतना जाधा नहीं होता है, वो temporary होती है, कुछ दिन के लिए हुआ, दो दिन सोचा, एक दिन सोचा, फिर वो भूल गया, उस चीज को नहीं ध्यान दिया, बट चीज को गिल्ट में ले लेते हैं, अपने की मैंने बहुत जादा गुसा कर दिया, तो वो एक गिल्ट मानने लग जाते है, तो जनरली डिप्रेशन की सिम्टम्स होते है, साथी साथ इसमें बट जाधा होती है, या तो बहुत जाधा स्लिपी हो जाता है, कि हर वक्त उसको लगता है कि मैं जाके सो जाओं, मैं सोता रहूं, मैं एक रूम में अपने आपको बंद कर लूँ, बट वो अलोन से दूर भी भागता है क्योंकि उसको डर लगता है, कहीने कहीं ग्रीफ रहता है, और उसको लेकिन अलोन में रहना भी अच्छा लगता है, कि वो सोचता है कि म वोसों जोन ऑप अब करते हैं मैं किसी को ब्रचिन हो चुका है तो उसकी वज़ा से आपको भी जलिख की झेफंटील हो ज़का करता है दिन इसके बाद कुई सिंटम सो्ता अगर आपको कुई dolor इवेंट्स होते हैं कुछ जिसकी वज़े से आप में चेंजेस आएं कोई आपने ऐसी कोई डिफिकल्टी देखी अपनी लाइफ में जो कि आपको डिप्रेशन की वज़ा बन जाते हैं जैसे कि आपको कोई बहुत जाने वाला की डैथ हो जाए आप से दूर हो जाए या तो क फैमिली मेंबर जो आपसे बहुत क्लोस था वो दूर हो जाए तो ऐसी कंडिशन में भी डिप्रेशन साना शुरू हो जाता है साथी साथ कुछ फाइनेशियली लॉस होते हैं जिसकी वज़े से आपको डिप्रेशन में चले जाते हैं आपका बिजनस पुरा लॉस में चले और इसके अलावा भी कुछ मेडिसेंस होती हैं जो मेडिसेंस में आप बताऊंगे आपको डिप्रेशन के लिए होती तो वैसे कई सारी मेडिसेंस हैं बट मैं आपको सबसे पहले मेडिसेंस जो आती है वह है इगनीशिया इगनीशिया मेडिसेंस जो होती है स्पेशली आप किसी चीज से बहुत ज़ादा डरने लग जाती है और उस डर के बाद जो है आपको कोई भी प्रॉब्लम हाती है तो उसको अपन बोलते हैं उसके लिए मेडिसन होती है इंगनीशिया नेक्स्ट मेडिसन है वो है नेटरम्यूर नेटरम्यूर मेडिसन जो स्पेशली होता है वो च्रॉनिक डिप्रेशन में स्पेशली बहुत जादा टाइम हो चुका है और आप जो किसी पास्ट मेमोरी को लेके पास्ट कोई सैड मेमोरी है जिसको आप लेके बहुत जादा सोच आपको अकेला पन अच्छा लगता है, आपको लगता है कि मैं अकेले में जाके रूम और उस चीज को याद करूं, उस चीज को सोचूं, तो यह सारी जो सिम्टम्स होते हैं, वो इस्पेशली होते हैं, नेटरम यूर मेडिसिन के, इनको अवर्जन रहता है, कोई भी काम करने में मन नहीं लगना, आपको किसी भी काम का मन नहीं करता है, और अपने फैंपली मेंबर के लिए भी बहुत ज़्यादा इंडिफरेंट हो जाते हैं, उनको भी बहुत ज़्यादा एंगर करते हैं, वो बहुत अच्छे बाप जिसक कालिफॉस हो जाती है आपके अने अगर से वजबन दू हो जाताँ है कि आप जली सो नहीं पाते हैं बहुत ज़्यादा सोचते हैं तो उसमें medicine हो जाती है काली फॉस तो इसके लावा medicine होती है acid phos acid phos भी बहुत अच्छा work करती है ये भी एक तरीका tonic है जो कि आपको बहुत ज़्यादा का feel low कर रहे है आप बहुत sad feel कर रहे है आपको साथ साथ weakness लग रही है थोड़ा कमजोरी लग रही है तो उसमें medicine हो जाती है आपकी acid phos ये मैंने आपको top 5 medicines बताई है इसके अलावा भी कई सारी medicines होती है depression के लिए होमेपैतिक में वो constitutionally work करती है वो सारी medicines मैं आपको नहीं बताब सकती है चोटी से टाइम के लिए तो इसलिए अगर आपको ये medicines और आपका depression पर आपको जो भी मैंने आपको बताया वो अगर आपको अच्छा लगा या फिर आपको ये depression, anti-depression medicines ले रहे हैं और आप चाहते हैं कि वो बंद करके आप होमेपैतिक लेना चाहते हैं तो प्लीज मुझे comment करके जरूर बताईए आप मुझे comment करके बताईए तो आपको मैं जरूर उसका solution बताऊंगी और साथी साथ मेरे आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए थैंक यू